तो ये जो उनहत्तर हज़ार एक सौ आठ है, इसका क्या मतलब है और रीट 2022 का जो मुख्य परीक्षा होगा किस महीने होगा और जो इसका पात्रता परीक्षा है दोस्तों, जो लोग पहले दे चुके हैं वो लोग देंगे कि नहीं देंगे और पात्रता आजीवन रहेगा कि नहीं रहेगा और बहुत सारी बातें समझेंगे, जैसे कि आपका मुख्य परीक्षा मेरिट किसके आधार पर चयन किया जाएगा और यहाँ पे कितने सारे एजेंसी को यहाँ पे मिले हुए हैं ऑफर देख सकते हैं। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जो एजेंसी है, इस साल दोस्तों यहाँ पे 22,608 पदों के लिए 22 भर्तियाँ कराने वाला है। और जहाँ तक आपको पता है दोस्तों कि शिक्षा मंत्री ने खुद यहाँ पे ट्वीट करके कहा है कि ये जो रीट है छियालीस हज़ार पाँच सौ वाला, इसका भी जिम्मा आपको बोर्ड एजेंसी को दिया जा रहा है, कर्मचारी चयन आयोग बोर्ड एजेंसी को। तो ये टोटल मिलाकर के उनहत्तर हज़ार एक सौ आठ अब पदों पर ये भर्ती एजेंसी करवाने वाली है और ये जो भर्तियों का मौसम है 24 अप्रैल से शुरू हो जाएगा। आप पूरा का पूरा देखिए लिस्ट देख सकते हैं कि कर्मचारी चयन बोर्ड एजेंसी जो है ये कितने सारे एग्जाम इस साल करवाने वाली है। इसलिए दोस्तों जो इसका एग्जाम है पात्रता वाला, क्वालिफाइंग नेचर का जो होगा वो आपको 23 और 24 जुलाई को हो जाएगा और पात्रता होने के बाद ही आगे का कार्यक्रम होगा, यानी कि मुख्य परीक्षा फरवरी मार्च अप्रैल में ही हो पाएगा, क्योंकि इनके पास ऑलरेडी इतने सारे एग्जाम पड़े हुए हैं, यानी कि कुल मिलाकर उनहत्तर हज़ार हो जाएगा। पहले तो यहाँ पे बाईस हज़ार था, लेकिन ये वाला इनको जिम्मा देने के बाद टोटल उनहत्तर हज़ार पदों पे इनके पास जिम्मा हो जाएगा एग्जाम करवाने का। वैसे दोस्तों रीट जो है ना वो राजस्थान बोर्ड करवा रही है, ठीक है, रीट जो है वो राजस्थान बोर्ड करवा रही है। तो बहुत लोग ये पूछ रहे थे कि जो पात्रता प्रमाण पत्र मिलेगा जो पहले मिल चुका है, तो अगर मैंने पहले से एग्जाम दिया है तो क्या फिर से एग्जाम देना पड़ेगा? तो देखिए इस बार की जो वैधता है रीट की वो आजीवन कर दी गई है, ठीक है, लेकिन पहले वाले की आजीवन नहीं थी, उसकी तीन साल ही है। तो सरकार शायद कोशिश करे कि उसको और एक्सटेंड करे और बढ़ाए। पात्रता प्रमाण पत्र का जो वैलिडिटी है वो अगर बढ़ जाती है तो ठीक है, नहीं तो अगर नहीं बढ़ती है तो अभी सस्पेंस में है लोग। बहुत लोग सोच रहे हैं क्या करें, फिर से दे ही देते हैं। बहुत लोग सोच रहे हैं कहीं आजीवन कर दिया गया पिछले वालों को भी, तो फिर आपको टेंशन फ्री हो जाएंगे हम, केवल हमें भर्ती परीक्षा देनी होगी। और जो लोग पहले से रीट दिए हुए हैं अब उस पर तो सस्पेंस बना ही हुआ है। चलिए देखते हैं क्या होता है, क्योंकि जब तक ये क्लियर नहीं हो जाएगा कि पुराने वाले को भी आजीवन दिया गया है तब तक कुछ कहा नहीं जा सकता है। और बाकी आप दोस्तों आप रीट जो है वो दीजिए और रीट देने के बाद आप अगर मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स को क्रॉस कर जाते हैं तो फिर भर्ती परीक्षा के लिए एलिजिबल हो जाएंगे और फिर आपको फरवरी मार्च में भर्ती परीक्षा होगी, उसी में आपका अगर फाइनल मेरिट के आधार पे उसी के आधार पे चयन किया जाएगा। तो ये सब बात है दोस्तों। रीट लेवल वन का ज्वाइनिंग आपको एक महीने में दे दिया जाएगा, क्योंकि सारी प्रक्रियाएं अब खत्म हो चुकी है, लगभग जो भी कानूनी पचड़त है।